इसमें ये बता रहे हैं कि किसके लिए क्या उचित है सबके लिए तीनों उचित नहीं होगा पर ये समझ नहीं आ रहा है कैसे पता चलेगा कि किसके लिए क्या उचित है तीन नहीं अठारह बातें कही गई है भगवत गीता में अठारह अध्यायों में अठारह प्रकार के यूग हैं और अठारह पर भी गिंती रुक नहीं जाती जितने प्रकार के चित हो सकते हैं जितने तरह के मनुष्य हो सकते हैं और उन मनुष्यों की जितनी तरह की आंतरे के स्थितियां हो सकती हैं सबके समकक्ष यूग का एक विशिष्ट प्रकार रखा जा सकता है तो अठारह को अनन्त जानो अनन्त भातिके योग है तुम्हारे लिए कौन सानुकूल है अपने चित्त की दशा देखो और प्रयोक करना पड़ेगा अरजुन को भी अठारह बताने पड़े और वो भी तब जब सामने विशेशग्य बैठे हुए थे योग विशारत बैठे हुए थे तो भी अरजुन पर कम से कम अठारह प्रयोक करने पड़े तब जाकर कुछ आधी पौनी बात बनी तो आपको तो अपने उपर बहुत प्रयोक करने पड़ेंगे लगातार आप मवलोकन करना पड़ेगा अपने चित्तगी दशा को देखना होगा कम रौशनी में आगे बढ़ना होगा और फिर दिखाई दे कि रास्ता बन रहा है, मिल रहा है तो बढ़ते जाना होगा नहीं तो लोटना होगा कोई दूसरा रास्ता आजमाना होगा सूत्री ये है कि समाधान समस्या में ही छिपा होता है योग वियोग में ही छिपा होता है इमांदारी से अगर आप देख पाएं कि आपके मन की संग्रचना, दशा और दिशा क्या है तो कहां उसको शानते और पूर्णता मिलेगी ये भी आपको स्वतह ही स्पष्ठ होने लगेगा उसी शानते और पूर्णता का दूसरा नाम योग है कौन सा योग अनुकूल है आपके लिए ये जानने के लिए सरप्रथम आपको स्वयम को जानना पड़ेगा और स्वयम को जानने से मेरा मतलब है अपना चित, अपने कर्म, अपने विचार, अपने भाव इनके प्रति बड़ी सत्यता रखनी होगी खुल करके जानना होगा कि जीवन में चल क्या रहा है प्रति बड़ी सत्यता रहा है